नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Sonu Mahanto के इस फ्रेश वीडियो में। तो गाइज हमेशा की तरह आपके लिए धमाकेदार जो है वीडियो लेकर हाजिर हो चुका हूं। गाइज आज इस वीडियो में हम जो है आ, देखेंगे कि किस तरीके से आप god of war pc 2022 edition को कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने पीसी में या फिर डेस्कटॉप में बड़े आसानी तरीके से गाइज। और बिल्कुल आपको जो है जेन्युइन गेम बताऊंगा और ओरिजिनल गेम होगी वो। और इन फ्यूचर गाइज कोई भी अगर गेम रिलीज होती है पीसी के लिए तो आप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर ये कुछ इस तरीके का एक एप्लीकेशन आ रहा है, कुछ इंटरफेस है। बेसिकली गाइज ये स्टीम एप्लीकेशन है, एस टी ई एम। इसका जो लिंक है वेबसाइट का वो आपको मैं दे दूंगा, वेबसाइट पर भी आप इसको ओपन कर सकते हैं या फिर पर्टिकुलर इसके आप जो ऐप है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐप डाउनलोड करने के बाद जैसे आप फेसबुक का अकाउंट बनाते हैं उसी तरीके से आपको इस पर भी अकाउंट बना लेना है। और अकाउंट बनाने के बाद गाइज कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस दिखेगा। जितने भी पॉपुलर और जितने भी फेमस गेम्स है सबसे पहले गाइज इसी पर आती है। आप देख सकते हैं होराइजन फोर्जा 5 यहाँ पर दिख रहा है, फोर्जा होराइजन 5 और, और भी बहुत सारी गेम्स हैं, जी टी ए 5 है, यानी कि जितनी भी लेटेस्ट गेम लॉन्च होती है गाइज, लॉन्च होती है, जैसे जिस तरीके से कोई मूवी लॉन्च होती है तो सबसे पहले थिएटर में आती है, उसी तरीके से अगर कोई गेम लॉन्च होती है गाइज मार्केट में पूरे दुनिया में कहीं पर भी, तो वो आपको स्टीम पे यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। ये स्टोर है, जैसे कि आप एंड्रॉयड फ़ोन में जो है अपना ऐप स्टोर यूज़ करते हैं एप्लीकेशन और गेम्स को डाउनलोड करने के लिए, उसी तरीके से गाइज ये गेम्स का स्टोर है। तो I hope कि अब जो है आपको क्लियर हो रहा होगा कि हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पर जो सर्च दिख रहा है गाइस, यहाँ पर सर्च कर लेना है गॉड ऑफ वार। तो देखिए मैंने इस तरीके से सर्च किया और एंटर कर देना है गाइस आपको। एंटर करने के बाद आपको जो गाइस यहाँ पर जो है, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, आप देख सकते हैं कि ये आइकन दिख रहा है यहाँ पर। ये देखिए अभी जो है यहाँ पर आपको पिक्चर्स नज़र नहीं आ रही है, यहाँ पर पिक्चर है, यहाँ पर भी पिक्चर है, यहाँ पर भी पिक्चर, यानी कि गेम की जो पिक्चर है आउटलुक आपको यहाँ पर दिख रही है, लेकिन गॉड ऑफ वार के अभी नहीं है, पता नहीं क्यों नहीं है, लेकिन अभी शो नहीं हो रही, लेकिन नाम जो है आपको वो यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रिलीज डेट होती है गाइस, तो 14 जनवरी 2022 को ये ऑलरेडी आ चुकी है और साथ में यहाँ पर इसका प्राइस दिख रहा है गाइस। जी हाँ, आपको यहाँ से अगर कोई गेम डाउनलोड करनी है, जो भी लेटेस्ट गेम लॉन्च होती है तो वो फ्री में नहीं मिलती है गाइस, उसको आपको जो है खरीदना पड़ता है, पे करना पड़ता है आपको। तो 3299 का जो है आपको यहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा, उसके बाद इसको खरीद सकते हैं, फिर इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सिंपली हम अभी बाय नहीं करेंगे, सिंपली मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप जो इसको बाय कर सकते हैं। इस तरीके से इंटरफेस आएगा और सिंपली आपने क्या कर देना है, व्यू पेज पे क्लिक कर देना है। और ये कह रहा है कि एंटर डेट, और गाइज यहाँ पर जो है आपको बर्थ डेट पूछ रहा है, तो यहाँ पर आप जो है कुछ भी डाल सकते हैं। जैसे यहाँ पर जो है हम रैंडम कोई भी उठा लेते हैं अभी।
आ, कोई भी चेक लेते हैं, लेट सपोज, चलो ये कर लेते हैं, ठीक है। व्यू पेज पे क्लिक कर लेना है, मतलब 18 साल से आप ऊपर होने चाहिए कोई भी गेम बाय करने के लिए। और ये यहाँ पर चल पड़ा इसका, यहाँ पर जो है गाइज आपको इसका ट्रेलर दिख जाएगा और यहाँ पर आप कुछ इसको जो है हाईलाइटेड फीचर्स दिख जाएंगे, क्या है रिलीज डेट क्या है, ऑल रिव्यूज़ क्या है, मतलब कि टोटल जो सारा कुछ इंटरफेस पे यहाँ पर दिख जाएगा, ट्रेलर रिव्यूज़ सारे कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं। प्लस गाइज यहाँ पर लिखा हुआ है कि बाय god of war, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन हज़ार दो सौ निन्यानवे ऐड टू कार्ट। जैसे अगर मैं कार्ट में इसमें क्लिक करूँगा तो मेरे कार्ट में ऐड हो जाएगा। जैसे कि आप फ्लिपकार्ट और अमेजन पे शॉपिंग करते हैं वैसे ही आप जो है गेम की शॉपिंग करते हैं आप इस स्टोर पे गाइज। तो थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल डाउन करूँगा, आपको दिखाता हूँ मिनिमम जो सिस्टम रिक्वायरमेंट्स है वो क्या है इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। तो एक है मिनिमम और एक है रिकमेंडेड। तो आप जो है रिकमेंडेड भी कर सकते हैं या फिर अगर मिनिमम रिक्वायरमेंट आपका जो है वो पूरा करता है तो मिनिमम पे भी रिक्वायर कर सकते हैं, ठीक है। मिनिमम एक बार देख लेते हैं गाइस कि बेसिकली आपका जो प्रोसेसर होना चाहिए सिक्सटी फोर बिट प्रोसेसर होता है, होना चाहिए। आपको मैं बता दूं कि दो टाइप के जो है वो प्रोसेसर चलते हैं, एक तो थर्टी टू बिट और दूसरा सिक्सटी फोर बिट। उसको आप कैसे चेक करेंगे, सिंपली अभी जैसे मेरा विंडो इलेवन है तो यहाँ पर मैं आया और यहाँ पर मैंने राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद गाइज मैं चले जाता हूँ यहाँ पर डायरेक्ट अपने सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जैसे ही गया यहाँ पर आप, आ, आप देख सकते हैं, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करके अबाउट, अबाउट जो है पीसी खोलना है आपको। और यहाँ पर गाइज आपको दिखेगा आ, ये वाला देखिए सिस्टम टाइप 64 बिट का है, ठीक है। तो 64 बिट का हमारा अभी प्रोसेसर है, यानी कि पहली जो रिक्वायरमेंट है हम यहाँ पर वो फुलफिल कर रहे हैं। दूसरा चेकआउट कर लेते हैं गाइज। दूसरा ये कह रहा है कि विंडोज़ 10 64 बिट होना चाहिए, मतलब मिनिमम। तो आपको मैं दिखाता हूँ कि हमारे पास जो है विंडो 11 है गाइज, ये देखिए विंडो 11 होम सिंगल लैंग्वेज है, यानी कि ये भी रिक्वायरमेंट हमारी पूरी हो रही है। प्लस इंटेल आई फाइव ट्वेंटी ये थाउजेंड के लिख रहा है, यानी कि बेसिकली सेकंड जनरेशन तक ये सपोर्ट करेगा। तो आई फाइव सेकंड जनरेशन मिनिमम होना चाहिए या फिर ए एम डी का राइजन थ्री होना चाहिए। तो हमारे पास देख लेते हैं क्या है गाइज। तो हमारे पास आप देख सकते हैं आई फाइव नाइन्थ जनरेशन है अपने पास, तो ये भी हमारी जो रिक्वायरमेंट है ये पूरी हो रही है। और अगले चलते हैं, यहाँ पर देखिए आठ जी बी रैम और हमारी जो रैम है गाइस वो है सिक्सटीन जी बी, तो ये भी पूरा हो रहा है हमारे पास। प्लस यहाँ पर ये इन्होंने लिखा है कि एनवीडिया का जी टी एक्स नाइन सिक्सटी चाहिए या फिर ए एम डी का आर नाइन चाहिए। एनवीडिया का जी फोर्स जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी अपने पास, तो ये भी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो रही है हमारे पास। बेसिकली चार जी बी ग्राफिक कार्ड है इसमें और वर्जन डायरेक्ट एक्स वर्जन 11 ठीक है। और स्पेस जो चाहिए अपने को सत्तर जी बी। गाइज ये जो गेम है वो सत्तर जी बी की है पूरा सेटअप। उसके बाद जब इसको प्ले करेंगे, जब इसको खेलेंगे तो आपकी जो गेम फाइल जो है वो बढ़ती रहेगी। ये हो सकता है सत्तर से आपका सौ जी बी या उससे भी ऊपर पहुंच सकता है जितना आप गेम को प्ले करेंगे। तो ये इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स थी, बाकी मैक्सिमम तो आप कितना भी कर सकते हैं, रिकमेंडेड जो है वो इतना है, ठीक है।
तो आप जो है वो आसानी से प्ले कर पाएंगे गेम को स्मूथली, अगर आप इतनी जो है रिक्वायरमेंट इनकी फुलफिल कर देते हैं। अब बताता हूँ आपको कि बाय कैसे करना है। जैसे गाइज आपको ऐड टू कार्ट इस पर अगर करेंगे, ठीक है, तो ऐड टू कार्ट करने के बाद ये दो ऑप्शन पूछेगा, परचेज एज अ गिफ्ट या फिर परचेज फॉर माई सेल्फ। तो आपको कर लेना है परचेज फॉर माई सेल्फ। तो ये आपसे गाइज एड्रेस वेड्रेस पूछेगा, यहाँ पर जो है मैं डिटेल्स जो है नहीं बता पाऊंगा आपको आगे, इससे आगे, क्योंकि हम पेमेंट नहीं करेंगे। ये ड्रॉप डाउन मेनू अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो ये वीज़ा, मास्टर कार्ड, स्क्रिल, मतलब कैश ऑन डिलीवरी, बहुत सारे ऑप्शंस देगा आपको, जो आपको अपने हिसाब से कन्वीनियंट लगेगा वो आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं। अब कई लोग पूछेंगे कि हम इससे पेटीएम से बाय कर सकते हैं, तो पेटीएम से गाइस आप इस पर बाय नहीं कर सकते, सिर्फ आपको जो है यहाँ पर कार्ड डिटेल देनी पड़ेगी, या फिर आप नेट बैंकिंग से भी यूज़ कर सकते हैं बाय करके। तो ये बाय करने का प्रोसीजर है। और अब, अब आपको मैं बताता हूँ कि अगर आपने बाय कर लिया है कोई गेम जो है तो वो कैसे शो करेगी आपके पास। तो लाइब्रेरी में जाकर आप जो है यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। ये जो दो गेम है गाइज हमने वो बाय कर रखी है, आप देख सकते हैं। एक तो ग्रैंड थेफ्ट ऑटो, ठीक है, 5 है, और दूसरी हमारे पास है वॉरफ्रेम। तो ये भी इस तरीके से जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे डायरेक्ट जो है ये आपको इंस्टॉल करने के लिए बोलेगा। इंस्टॉल करने के बाद गाइज इसका जो है आपका आइकन जो है इस तरीके से डेस्कटॉप पे शो हो जाएगा। आपको दिखा देता हूँ मैं, ये कुछ आ रहा है नया गेम का। इस तरीके से अपडेट्स भी इस पर आते रहते हैं। इसको हम कर देते हैं क्लोज। ये देखिए गाइज हमारे पास फोर्जा होराइजन 5 है और जी टी ए 5 है। तो इस तरीके से आपके पास आइकन आ जाएगा। जैसे आप आइकन पे क्लिक करेंगे डबल क्लिक तो ये ऑटोमेटिक प्ले होना शुरू हो जाएगा गाइज। तो यानी कि कोई भी इसमें आपको झंझट नहीं आने वाली, कोई भी वायरस वगैरह कुछ नहीं आता है, बिल्कुल क्लीन इंस्टॉलेशन होती है, कोई भी एरर नहीं आता है। क्योंकि आप खुद ही देखिएगा अगर 70 या फिर सौ सौ जी बी की अगर गेम डाउनलोड कर रहे हैं और उसके बाद वो करप्ट हो जाए तो बहुत ज़्यादा दुख होता है गाइस, बहुत ज़्यादा दुख हो जाता है। क्योंकि सौ सौ जी बी हमने जो है वो डाउनलोड करना है पूरा पूरा, मतलब कि आधा आधा दिन लग जाता है डाउनलोड करने में अगर नेट स्पीड आपके पास अच्छा ना हो तो। और उसके बाद वो गेम ना चले, अगर आप समझ ही गए होंगे मैं कहाँ से बात करूँ। अगर आप जो है कोई भी क्रैक फाइल या फिर कहीं से भी डाउनलोड करते हैं एक्सटर्नल सोर्स से जो ऑथेंटिक नहीं है गाइस, तो आपके पीसी को भी हार्म कर सकता है वो, और साथ ही साथ जो है वो गेम हो सकता है वो करप्ट हो जाए और ना चले तो वो और ज़्यादा दुख हो जाता है। तो इससे बढ़िया है कि थोड़ा सा स्पेंड करके लाइफ टाइम के लिए यहाँ पर एक्सेस हो जाता है। बेसिकली जो भी गेम आप बाय कर लो गाइस वो आपके अकाउंट में परमानेंटली आ जाएगी, वो आप कभी भी कहीं पर भी खेल सकते हैं, उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और जो भी लॉगिन आप इस पर बनाएंगे, अगर वो आप किसको फ्रेंड को भी देते हैं तो वो फ्रेंड भी जो है वो इसको इंस्टॉल कर सकता है। तो सजेस्ट करूँगा कि आप जो है अगर आ, कोई भी फ्रेंड्स है आपके, दो चार फ्रेंड्स मिलकर पैसे इकट्ठे करके और एक आईडी बनाकर आप इस पर कोई भी पर्टिकुलर गेम बाय कर लीजिए और बाद में जो है आप एक एक बाद में लॉगिन कर करके वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं अपने पीसी में। तो वो बड़े इजीली तरीके से आप जो इस तरीके से प्ले कर सकते हैं और वो बिल्कुल ओरिजिनल गेम रहेगी। तो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की जो वीडियो है वो आपको पसंद आई होगी और आप जो है सीख गए होंगे किस तरीके से जो है स्टीम से ऑफिशियली जो है वो गेम को डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे पेमेंट करनी है।
इन फ्यूचर अगर मैं कोई भी गेम बाय करता हूँ गाइज तो मैं उसकी एक वीडियो बना लूँगा ताकि आपको उसका जो प्रोसेस है, डेडिकेटेड प्रोसेस, मतलब कि कैसे कैसे पेमेंट करना है, क्या करना है, वो भी मैं आपको फिर ताकि बता पाऊँ। तो उसके लिए क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, ताकि जो भी मैं वीडियो सबसे पहले डालूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो गाइज़ आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कुछ भी सवाल हो, कुछ भी आपने पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं, कमेंट में डेफिनेटली मैं उसका आंसर करूंगा। और जो भी सबसे पहले कमेंट करेगा, यानी कि टॉप टेन कमेंटर्स होंगे, उनको मैं जो है वो अपने तरफ से लाइक्स एंड हार्ट डेफिनेटली दूंगा। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए love you and bye bye.